हम BPT theorem already कर चुके हैं, अब हम करने जा रहे हैं converse of BPT theorem. Converse of BPT theorem कहें या Thales Theorem कहें, Converse of Thales Theorem, बात एक ही है। अब Converse of Thales Theorem क्या कहती है? वो कहती है if a line divides the two sides of a triangle in the same ratio, कि एक लाइन Triangle की दो लाइन को डिवाइड कर रही है सेम रेशो में, तो हमें क्या पर प्रूव करना है? Then the line must be parallel to the third side of the triangle. हम बीपीटी में पढ़ा था कि अगर एक लाइन पैरेलल है third side of the triangle के तो वो सेम रेशो में डिवाइड कर रही है। अब कन्वर्स में हम पढ़ रहे हैं कि अगर वो सेम रेशो में डिवाइड कर रही है लाइन, तो ये प्रूफ करना है कि ये जो लाइन ड्रॉ की है वो पैरेलल है third side of the triangle के। तो कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं। हमें क्या क्या गिवन है वो लिख लेते हैं। गिवन कि हमें गिवन है कि AD upon DB किसके इक्वल है, AE upon EC के इक्वल है। ये हमें गिवन है और हमें क्या प्रूफ करना है? टू प्रूव, हमें प्रूव करना है कि DE parallel है BC के। तो कैसे करेंगे इसमें? अब हमें ये पैरेलल प्रूफ करना है, तो अभी पैरेलल प्रूफ करना है, पैरेलल नहीं है, तो हमने क्या किया, D से एक और लाइन ड्रॉ की जो कि पैरेलल है BC के। देखिए D से एक लाइन ड्रॉ की जो कि हमने माना कि पैरेलल है BC के। तो हमारी कंस्ट्रक्शन क्या हो गई, draw DF parallel to BC, right. अब हमने ये लाइन ड्रॉ की पैरेलल BC के, क्योंकि हमें DE parallel proof करनी है, तो लेकिन कोई ना कोई पॉइंट तो होगा, कोई ना कोई लाइन तो होगी जो कि पैरेलल होगी BC के third side of the triangle according to BPT। तो हमने DF को माना कि DF parallel है BC के, राइट। अब हम प्रूफ करते हैं। अब हमें कंस्ट्रक्शन से हमें पता चला कि DF parallel है BC के, बाय कंस्ट्रक्शन हमें पता चला, राइट। हमने कंस्ट्रक्शन से DF parallel बनाई BC के, तो जब DF parallel है BC के, तो हम BPT theorem के अकॉर्डिंग, जो कि मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ आपको, आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, तो BPT theorem के अकॉर्डिंग अगर कोई भी लाइन पैरेलल है किसी भी third side of the triangle के, तो वो Triangle की अदर टू साइड्स को सेम रेशियो में डिवाइड करती है। तो हम BPT के अकॉर्डिंग क्या कह सकते हैं, AD upon DB is equal to AF upon FC। यहाँ हम DF की बात कर रहे हैं इसलिए AF, तो हम कह सकते हैं by BPT AD upon DB is equals to AF upon FC। ये हमें कैसे पता चला? By BPT theorem, right. लेकिन हमें AD upon DB तो AD upon DB तो AE upon EC के इक्वल दे रखा है। ये मान लीजिए ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन आई, लेकिन हमें क्या दे रखा है, AD upon DB किसके इक्वल दे रखा है, AE upon EC के। ये हमें गिवन दे रखा था, राइट। ये हमने मान ली सेकेंड इक्वेशन। तो देखिए जब भी किसी भी इक्वेशन की लेफ्ट साइड इक्वल है तो राइट साइड भी आपस में इक्वल होंगी, या तो ये कह लीजिए या AD upon DB किसके इक्वल था, AF upon FC के, तो मैं यहाँ पर ये वैल्यू भी लिख सकती हूँ। तो मैंने लिख दिया AF upon FC is equals to आ गए किसके, AE upon EC। ये हमने from first and second equation, right. अब AF, इसका मतलब AF upon FC किसके इक्वल हो गए, AE upon EC के। अब लेकिन ये कब पॉसिबल है, जब ये आपस में, देखिए DF parallel है BC के, लेकिन हमें DE parallel करना है BC के, तो कब हो सकती है, जब ये दोनों पॉइंट एक के ऊपर एक आए, कोइंसाइड करें, तभी हो सकती है। तो इसका मतलब हमें ये प्रूफ करना पड़ेगा F और E point आपस में कोइंसाइड करते हैं। तो क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशंस में हम +1 कर लेंगे। तो AF upon FC +1, adding 1 on both side. इसी तरीके से AE upon EC +1, यहाँ लिख रही हूँ एडिंग 1 ऑन बोथ साइड। तो अब क्या करेंगे, LCM लेंगे, 1 ऐड किया दोनों साइड तो ये आ गया FC, LCM नीचे डिनोमिनेटर में आ गया और ये आ गया AF plus FC equals to, इसी तरीके से EC denominator में आ गया और ये आ गया AE plus EC। अब आप देखेंगे AF plus FC, तो ये देखिए AF plus FC कितना हो गया, AC, तो हमने लिख दिया AC upon FC equals to, इसी तरीके से वो कह रहा है AE plus EC, AE plus EC कितना हो गया, AC हो गया। तो हमने हमने यहाँ पे भी लिख दिया AC upon EC। अब क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया AC, इन दोनों की मल्टीप्लाई हो गई, AC into EC is equals to AC into FC। तो देखिए AC दोनों तरफ मल्टीप्लाई में है, आप चाहें तो इसको अपॉन में ले जा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे EC equals to AC into FC upon AC किया, तो AC से AC cancel हो गया, तो ये कितना आ गया EC equals to FC आ गई, राइट। तो इसका मतलब देखिए हमारा आया EC equals to FC, इसका मतलब हमारी EC FC के इक्वल आई। तो इसका मतलब क्या हुआ, कब इक्वल आ सकती है, ये इतना पार्ट इक्वल तो नहीं हो सकता ना, तो that means कि ये दोनों आपस में तभी इक्वल है जब F और E point आपस में कोइंसाइड करते हैं, एक के ऊपर एक है। तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, this is only possible when E and F coincide। और अगर कोइंसाइड करेंगे तो हम कह सकते हैं कि DF already parallel था BC के, तो हम कह सकते हैं DE is parallel to BC। और हमें यही प्रूफ करना था कि DE भी पैरेलल है। देखिए यहाँ से BC के, DE भी पैरेलल है BC के, यही प्रूफ करना था। तो हमने ये प्रूफ कर दिया F और E एक दूसरे के ऊपर है पॉइंट, एक सेम ही पॉइंट है। तो जब DF parallel है BC के तो that means DE भी पैरेलल हो गया BC के। तो ये थी हमारी Converse of Thales Theorem. चलिए अब हम करते हैं एंगल बाइसेक्टर Theorem.